Jammu Kashmir में अगर हम खेलों की बात करें तो रोलर स्केटिंग में Jammu Kashmir के प्लेयर्स की परफॉर्मेंस पिछले काफ़ी सालों से बहुत ही अच्छी रही है। आज हम आपकी मुलाकात जिस पर्सनालिटी से कराने जा रहे हैं, वो रोलर हॉकी के सीनियर प्लेयर हैं। उन्होंने Asian चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल लिया है, World championships में India को रिप्रेजेंट किया है और वो Jammu Kashmir के एक लौते ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने जूनियर, सीनियर और Masters category में गोल्ड मेडल लिया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Ankush कोहली जी की। Ankush ji, Financial Explorer News में आपका स्वागत है।
Thank you, thank you very much.
Ankush ji, आपने किस उम्र में रोलर हॉकी खेलनी शुरू की और किस चीज़ ने आपको मोटिवेट किया रोलर हॉकी के लिए?
Roller skating start की थी मैंने 1990 में और 1991 में मैंने फर्स्ट नेशनल खेली थी कलकत्ता। कोच जो मेरे हैं वो मिस्टर पीयूष मगोत्रा हैं। उस टाइम वो एमए कॉलेज में एक स्केटिंग रिंक है, अब now I don't know whether it is there और नॉट, लेकिन वो वहाँ पे करवाते थे। उसके बाद फिर 91 में नया रिंक बना था एमए स्टेडियम में, तब से अभी तक खेल ही रहे हैं।
तो जैसे आपने बाहर नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे आपने खेला है, तो वहाँ पे भी आपने इंफ्रास्ट्रक्चर देखा होगा और जम्मू के इंफ्रास्ट्रक्चर और वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस है और यहाँ के प्लेयरों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं खेलने में?
अगर मैं अपनी स्केटिंग के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो हमारे स्पोर्ट्स काउंसिल का एज ऑफ now सिर्फ एक रिंक है एमए स्टेडियम में, आ, वो भी अप टू द मार्क नहीं है। उसके अलावा हमारे एट मोमेंट जो roller skating association of J and K के प्रेसिडेंट है मिस्टर जी एस कुर्मी, उन्होंने अपने पैसों से एक रिंक बनवाया था पीरखो टेम्पल के पास। उसको हम, वैसे तो उसका नाम शिवा रोलर स्केटिंग क्लब है, पर हम पीरखो क्लब ही बोलते हैं उसको, पीरखो स्केटिंग रिंक। वो उन्होंने अपने पैसों से बनाया था। पर जब हम बाहर के इंफ्रास्ट्रक्चर, अभी हम एट एट प्रेजेंट अभी रिसेंटली मोहाली में खेल के आए हैं, वो गांव के अंदर एक रिंक था जिसमें हर एक चीज़ थी जो जो ओलंपिक स्पोर्ट, जैसे आज की डेट में स्केट बोर्डिंग है, हमारे पास अभी तक स्केट बोर्डिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। It is a Olympic sport. तो आप समझ सकते हैं कि हम अब हम कब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे और कब हम उस लेवल तक पहुंच सकेंगे।
इसके अलावा आपको क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे स्पॉन्सरशिप्स की प्रॉब्लम्स आती हैं कुछ आपको?
देखिए, हम मैं टू बी वेरी फ्रैंक 1994 से अभी तक हमने जितनी भी nationals खेली हैं उसमें सब सब में आ, हमने अपनी पॉकेट से पैसे दिए हैं।
एसोसिएशन या फेडरेशन, एसोसिएशन या स्पोर्ट्स काउंसिल का जो मसलात हैं वो हमारे ऑफिशियल्स उनको सॉर्ट आउट करें तो बेटर रहेगा। बट एज ए प्लेयर, जितने भी प्लेयर आज की डेट में नेशनल खेलने जा रहे हैं या इंटरनेशनल खेलने जा रहे हैं, उनको पैसे अपनी पॉकेट से देने हैं। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है कि हर एक हर एक पेरेंट्स, कुछ पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। और सबसे बड़ी बात है जो गेम है हमारी स्पोर्ट, वो एक्सपेंसिव गेम है। इक्विपमेंट के लिए तो आज तक गवर्नमेंट से कभी सपोर्ट मिली नहीं। तो अगर पेरेंट्स को हम बोलें कि या तो आप इक्विपमेंट का कर दीजिए, क्योंकि मैं अपने स्केट का अगर बताऊं तो वो इस समय कॉस्ट करता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, और एक हॉकी स्टिक जो बहुत मुश्किल से एक या दो महीना निकालती है, that is around six thousand rupees. तो वो डेफिनेटली पेरेंट्स के ऊपर बर्डन है जो नहीं, जो those who are not working.
Ankush ji, अभी तक आपने कितनी टूर्नामेंट्स खेली हैं और कितने मेडल्स लिए आप नेशनल और इंटरनेशनल लेवल?
Ninety seven में South Korea में हमारी Asian चैंपियनशिप हुई थी, seventh Asian roller skating championship, उसमें हमारा ब्रॉन्ज मेडल था। नाइन्टी एट में Macau में नाइन World चैंपियनशिप थी, टू थाउजेंड में लंदन में World चैंपियनशिप थी, उसमें हमारा uh, वो पार्टिसिपेशन थी। 2001 में Taiwan में Asian चैंपियनशिप थी, उसमें हमारा फोर्थ प्लेस थी। उसके अलावा अभी तक मेरी अराउंड ट्वेंटी nationals के हैं और अराउंड फिफ्टीन या सिक्सटीन मेडल्स हैं, जिसमें तीन गोल्ड मेडल हैं और अप्रॉक्सीमेटली ट्वेल्व सिल्वर मेडल्स और तीन या चार ब्रॉन्ज मेडल।
Ankush जी, अभी रिसेंटली Masters में रोलर हॉकी में Jammu Kashmir एक बार फिर चैंपियन रहा। पिछले तीन वर्षों से Jammu Kashmir लगातार चैंपियनशिप जीता आ रहा है। तो क्या चीज़ है जो हमारे जो रोलर हॉकी के सीनियर प्लेयर्स हैं उनको मोटिवेट कर रहा है?
सबसे बड़ा मोटिवेशन मुझे लगता है यही है कि जब आप एक बार जीत जाते हैं तो आपको होता है कि दूसरी बारी जीतें। और मैं आपको I want to put in in records, काफ़ी देर के बाद हमारी कैडेट की टीम्स है, कैडेट की टीम अंडर इलेवन, उसने चंडीगढ़ की टीम को हरा के, पंजाब की टीम को हरा के, हरियाणा की टीम को हरा के, this time they also won gold medal. और हमारी सीनियर की टीम, सीनियर होती है बिलो थर्टी, उसमें भी they also won gold medal. और वो आप मतलब अब अब तो मैं यहाँ बैठा हूँ, अदरवाइज जब आप वो मैचेस वो मैचेस हम देख रहे थे तो लग रहा था कि definitely Jammu and Kashmir is improving. और मोटिवेशन लेवल तो यही है कि जब हम आ, सारे खिलाड़ी इकट्ठे होते हैं, अपने मतलब कोई घर से बिजी है, कोई अपने वर्क में बिजी है, तो वो मोटिवेशन यही है कि करना है, स्टेट के लिए करना है।
Ankush जी, जब हम छोटे थे तो बचपन में खेला करते थे तो अक्सर हमारे पेरेंट्स ये कहा करते थे कि खेलोगे कूदोगे होवोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। तो अब हमारे जे एंड के में जैसे नई स्पोर्ट्स पॉलिसी आई है और वो बहुत ही अच्छी स्पोर्ट्स पॉलिसी है, जिसमें कि जो आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए गैजेटेड और नॉन गैजेटेड दोनों तरह की जॉब्स को देने की बात कही गई है। तो आपको क्या लगता है कि अब जो पेरेंट्स हैं उनकी जो मानसिकता थी एक स्पोर्ट्स को लेके कि स्पोर्ट्स से बच्चे खराब हो जाते हैं, क्या वो चेंज होगी?
Uh, मेरे को तो लगता है चेंज होगी, लेकिन स्पोर्ट्स पॉलिसी के साथ साथ गवर्नमेंट को इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। वो इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक ठीक नहीं होगा उस टाइम तक हमें लगता नहीं है कि हम स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स पॉलिसी एक डेफिनेटली अच्छी है और इनफैक्ट स्पोर्ट्स के ऊपर, स्पोर्ट्स के बेस पे पहले भी जम्मू कश्मीर में जॉब्स मिलती रही हैं। जो नई पॉलिसी आई है इसमें गजेटेड लेवल की पोस्ट भी हैं, तो मेरे ख्याल से बच्चों का प्रोत्साहन डेफिनेटली स्पोर्ट्स की तरफ होगा और पेरेंट्स डेफिनेटली उनको एनकरेज करेंगे। और आज की डेट में अगर मैं आपको बताऊं, मेरे फादर आज तक शायद मेरी स्पोर्ट्स देखने नहीं आए हैं, लेकिन आज की डेट में जब हम देखते हैं तो बच्चे, मतलब बच्चों के जो पेरेंट्स हैं वो उनके साथ साथ होते हैं। तो मेरे को तो लगता है कि डेफिनेटली इस स्पोर्ट्स पॉलिसी से और भी पेरेंट्स और भी प्लेयर्स इसमें जुड़ेंगे। बट मैं my request to government would be कि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी थोड़ा ध्यान दें।
तो Ankush जी, अब जाते जाते आप हमारे जो यंग जनरेशन है, जो यंग प्लेयर्स हैं, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
सबसे पहला तो जो जो सब देते हैं कि जब आप जब आप स्पोर्ट्स में हो तो आप बुरी आदतों से दूर रहते हो, आप नशे से दूर रहते हो, आपका सबसे ज़्यादा जो आप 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 एक डिसिप्लिन चाइल्ड हो, आप आप आपकी मोटिवेशन लेवल अलग रहता है। तो मैं तो यही बोलूँगा कि डेफिनेटली स्पोर्ट्स के साथ जुड़ें और जब आप नशे से दूर हैं तो आप डेफिनेटली हज़ार और चीज़ों से दूर हैं।
तो ये थे रोलर हॉकी के प्लेयर Ankush Kohli जी, जिनका ये कहना था कि गवर्नमेंट को स्पोर्ट्स पॉलिसी के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डेवलप करना चाहिए, ताकि हमारे जो जम्मू कश्मीर के प्लेयर हैं वो जम्मू कश्मीर और जो हमारी कंट्री है उसका नाम रोशन करें। देश और दुनिया की खबरों के लिए यूं ही बने रहें Financial Explorer न्यूज़ के साथ। नमस्कार।